तीसरे Best AI Art Generator पे जो के है Leonardo.ai इसका URL भी आप चेक कर सकते है Leonardo.ai और यहाँ पे आप लेंड कर जाएगे Leonardo.ai जो एक मश्वूर आर्टिस्त थे उसी से इंस्पार करके यह AI बनाया गया है आप देख सकते हैं लोगो या आइकन भी जो है वो Leonardo.ai से रिसेंबल करता है और Leonardo.ai उन्ह सा complicated है तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हो किसे आप access कैसे कर सकते हैं फिलाव यह home page पे जो है वह आप स्क्रॉल करके दूसरे सारा stuff जो है वो देख सकते हैं जो इन्होंने डाला हुआ है और यहाँ पर इसकी power का अंदावरा लगा सकते हैं इसका UI ऐसा create किया है कि लग के पास यह option जो है वो नहीं आ रहा होगा yes I am white listed यह option अब जो है वो नाने के लिए आपको या तो get early access पर या तो simply यहाँ पर अपना email address डालना है और count me in पर click कर देना है आपको जो है वो एक email receive हो जाएगा कुछ ऐसा और यहाँ पर email पर नीचे आके आपको click here to join us on discord पर जो है हो click करना है attention मत लीजे यह हम इस कार्ली access discord पर यहाँ पर use नहीं करने वाले लेकिन उसे access करने के दिए हमें discord का invite है वो accept करना परेगा और इसके जो ग्रूप में add कुना परेगा here तो यहाँ पर simply जो है accept करना है आपको invite और आप इसके discord ग्रूप पर आ जाएगे और मैं पर इसकी website पर आना है फिर आप जब launch app पर click करेगे तो आपके पास यह option जो है वो show होने लग जाएगा yes I am white listed फिर भी अगर आपके पास कोई questions हो तो आप नीचे comment section में मुझे पूच सकते है तो यहाँ पर इस पर हम click करके ही इसके platform पर चले जाएगे जो के main यहाँ पर platform है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको free credits जो है वो मिलते हैं और यह हर 24 hours में मेरे ख्याल से reset होता है यहाँ पर 8 hours में reset होगा क्योंकि मैंने account पहले से यह बनाया हुआ है और 8 hours बचे होगे से reset होने में 24 hours में आपको 150 credits देखने के लिए मिलते हैं एक generation के बाद जो ह है वो यहाँ पर credits यूज होते हैं कुछ ज्यादा क्योंकि यहाँ पर एक generation में एक credit यूज नहीं होता वो generation पर depend करता है आप कौन सा model यूज करते हैं और कैसा प्राउंड देते हैं तो उससाबर 4, 6, 10, 12 यहाँ पर credits यूज हो सकते हैं यहाँ पर feature models हम अथवासा देख लेते हैं तो यहाँ बहुत सारे models available है इतने options आपको किसी भी जो है वो AI art generating tools में नहीं मिलते हैं और यह हमारा आज का best AI art generating tool है लियोनाडो diffusion रीम शेपर वी से रेलेबरेट 1.1 और यहाँ पर उसकी description में भी आप पर सकते हैं कि और सा model आपको किस तरीके की image create करने में जो है यह देखे पिक्सल आर्ट के लिए यहाँ पर models available है बाकि यहाँ पर recent creations भी आप देख सकते हैं काफी जड़ा organized भी में आता है जैसे lexica में आता है लेकिन options यहाँ पर कुछ ज्यादा ही दिये हुए है और यहाँ पर भी अगर आप किसी भी यहाँ पर image पर click करते है तो इसका यू आई lexica से भी ज्यादा अच्छा दिया हुआ है यहाँ पर options देखे और सारे देखने के लिए में रहे है creative upscaled image यहाँ पर show हो रही है बाकि आप इसकी original image भी देख सकते है एज़टी ट्रेस्ट as upscaled image भी आपर available है original image हम देखते हैं यहाँ पर जादा difference नहीं है लेकिन यह है उसकी original image यहाँ पर हम प्लेक करते हैं काफी ज्यादर जो है वो options देखने के लिए में होती है यहाँ से remove background पर आप जो है वो यहाँ पर click कर सकते हैं यह tokens आपके जो है वो use करेगा और यहाँ पर unzoomed image alternative अप सके सारे जो options है उसमें tokens आपकी use होगी है यहाँ सारे options आपक देखने के लिए मिर जाएगे यहाँ डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ आपको देखने के लिए मिर जाते हैं जिसे आप अपने answer जो है वो एक्सप्रो कर सकते हैं negative प्राउंड भी इसने दिया हुआ है resolution नीचे जो है वो mention किया गया है और भी बहुत सारे details mention की गई है और यहाँ पर mention किया गया है frame shaper v6 और radiated images भी आपको नीचे ही शोग हो रही है क्योंकि काफी जाबर जबरदस है बाखी यहाँ पर और भी बहुत सारे options देखने के लिए मिल जाते है settings और faq and help यहाँ पर texture generation AI canvas AI image generation जो कि हम यहाँ पर explore करेंगे community feed, personal feed, training and data, sets fine tune models सब आप जो है व ज्यादा तो बहुत ही ज्यादा जो है वो इस वीडियो बाड़ी हो जाएगी यहाँ पर upgrade पर क्लिक करके आप इसकी pricing वगरा भी देख सकते हम चलते हैं AI image generation तो यहाँ पर कुछ और जो है वो यहाँ पर details या instructions दे रहा है आपको settings and parameters जो है वो उन पर define कर रहा है जो कि हम जेगे प्राउंट magic V2, Unparall, Creativity and Pront adherence और यहाँ पर image generation इमेज देखे भी आप image जो है वो जरेट कर सकते है यहाँ अलकेमी और unlock your creative potential जोनों पर click कर लेते हैं फिलाल और यहाँ पर मेरी एक generation आपको यहाँ पर सामने दिख रही है एक woman जो है वो जो है जोने पर वाइथी मैंन यहाँ पर image generation है और यहाँ पर prompt generation है तो हम जो है वो easy हमें prompt ही लगता है बाकि आप जो है वो image generation पर यहाँ पर आपना prompt type करी सकते हैं ठीक है यहाँ पर fine tools model select कर सकते हैं और यहाँ पर आप दिख सकते हैं आप कुछ लिस्ट of models देखने के लिए मिलते हैं और select custom model भी आप auto diffusion select करता हो कुछ वो है वो नेया try करते हैं यहाँ पर neon auto style ही रखना है या तो learn कर देना है आपको और अगर आपको negative round भी यहाँ पर देना है तो इसे on कर पत्ते हैं और दे सकते हैं बागी इसे बंद भी रख सकते हैं यहाँ पर दिखा हुआ आ रहा है कि this will use 14 tokens 15 tokens अवी रिम dimensions काफी ज्यादा options आपको देखने करीं मिलते हैं किसी जगा आपको यह option में ही देखने करीं होते हैं 1024 by 1024 यहाँ पर होती ज्यादा high resolution almost HD आपको देखने करीं मिल जाता है यहाँ आप आप जो है वो इसे बार्षा भी सकते हैं मैं जो है औरी कमेंटर होगा जो default है वही आप यूज करें क्योंकि आप जैसली बाराते हैं यहाँ पर जो है warning आ जाती है कि यहाँ पर जो इसके model है वो train किया गया है 1024 by 1024 पे results देने में तो यह पर best जो है वो यहाँ पर perform करेगा बात यहाँ पर expect ratio का भी option आपको देखने के लिए मिल जाता है किसी जगा देखने के बहुत जादा लेकिन 7 जो है वो यहाँ पर बीज नहीं कमांडेट है control नेट पर जो आप ग्लिक करेगे यहाँ पर जो है हर option के पास जो है वो यह question mark पर hover जब करेगा अपना mouse तो यहाँ पर आपको उसका instruction देखने के लिए मिल जाएगा allows you to influence your generation with import images आप जो है वो image import करके भी जो है वो कर सकते बाकि टाइलिंग वागेरा अग भी यहाँ पर है available यहाँ पर मतलब आप कोई texture मनाना है या कोई background मनाना है देख सकते है आप ideal for repeating textures of background तो आप टाइलिंग को on कर सकते है फादिल बादस चीज़ है यहाँ इमेज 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 पर ने बताया आपको यहां पर आप वह इमेज अपनोड कर सकते है तो और यहां पर आपको छो advanced setting भी है यूमेज फिक सीड अभी यहाँ पर feeding भी है आप जो है वह से अपने एसाप से जो है वह exploring कर सकते हैं बाकि यहां पर image फो image पर प्रह लहीं आप जनेड़ मत कर सकते हैं और आपगी यहां पर डिफल पर designed कर सकते हैं अगर आपको यहां पर settings याद नही और आप यहां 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 पर अपने जो है वो डिफॉर्ट पे रिसेट कर सकते एडवांस सैटिंग्स जब आप खुलते हैं यहाँ पर और भी चीजे जो है वो खुल जाएगी नंबर ऑफ इमेज दो इमेज यहाँ पर जेनरेट करनी है तो यहाँ पर सैमिल टोकन्स जाएगे आप हम फोर्ट सेलेक्ट कर और यहाँ पर सकीव इंस्ट्रक्शन ऑपर से प्रस्टर मेंटर पाइप लाइट इस से आपकी क्रिएटि ओटी और बर्जाएगे और हाई कंक्रास्ट त्रॉम्ह ऐहाँ पर इंक्रीस कर सकते हैं और इससे जो है वो ग्रैफिक्ट जो वेल्यू होगी उसकी खौती जाएद बर जाएगी चलिए आप जो हमारा है वो सम यह पे देते हैं मेरे सारी डीटिल्स और या आपको सारे आप्शन्स या कंट्रोल्स आपको पफावी है यहां पर मैं अपना जो है वो कॉपी करके पेस्ट करोगा देखते हैं यह भी यहां पर वह जो है वो लेता है तो इसे हम व यहां पर यह पावब मुझे दे रहा है कि फ्री प्री प्लैन पर है आप और प्रेट करें प्राइर्टी जनेरेशन इडिशनल टोपन क्रेट्ट्स एंड मेशमुरों के लिए अगर आपको यह जो है वह पसंद आता है तो आप जो है वह डेफिनिटली इसे प्रेट कर सकते है है बाकी वहना है आपके क्रेट्स जो है वह रिसेट होते जाएगे वह 24 आर्स में और यहां आप देख सकते हैं यो नाटो डिफूजन जो है वह मॉडल यूस करके क्या टीटील्ड जो है वह यहां पर इमेज हमें में मिनी है और इसका मुझे जो रिजल्ड है वह सबसे बह तो यहां पर अल्जूम इमेज अग्री यहां पर आपको दिख रही है यहां पर रिलीड कर सकते हैं डाउलोड कर सकते हैं अल्जूम इमेज वेटा में और पास्टोपन जा और जादा लगेगे आपको इसे अन्जूम करने के लिए और इनूर ब्रेक्राउन के लिए भी आ इसका भी screenshot लेना चाहोगा ताकि हम जो है वो इसे बाद में compare कर सके और हम जो है वो चलते हैं आज के हमारे last और fourth जो है imagine front में जो है वो यहाँ पर हटाना भूल गया था यहाँ पर आरा है तो चलिए हम फिर से जो है वो prompt देते हैं और imagine front हटा के यहाँ आप जनरेरेटर पर फ्लिक करते हैं कितना जो है वो फ़र्ट यहाँ में देता है देखते हैं फिरन हम जो है वो वाली जनरेशन को यहाँ पर सेव करेंगे यहाँ पर वीट करते हैं तो यहाँ पर देखें आपने similar almost same ही जो है वो इसमें जनरेशन जो है निकाल की दी है चले मैं इसका screenshot जो है वो ले लेता हूँ और हम इसे save कर लेते हैं मेरे ख्याल से this is the best AIR generator के जो आपको यूज करना चाहिए मिट जरनी को फूल जाहिए और यहाँ पर मैं इसे भी वो save कर लेता हूँ AIR generator और यहाँ पर से तो चले हम करते हैं हमारे 4 और आज के लास्ट लेकिन बेस्ट AIR generator टूल पर